नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि एक हमारे सामने कॉन्सेप्ट है Urban Heat Island. ये क्या होता है? देखो, अर्बन से तो आप समझ जाओगे कि शहरी की बात हो रही है, हीट यानी गर्मी और आइलैंड एक द्वीप, यानी कि जो शहर एक तरीके से हीट का द्वीप बनता जा रहा है, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है कि उत्तर भारत के अंदर जिस तरीके की Heat Wave चली हुई है, जिस तरीके की गर्मी बहुत ज़्यादा भयंकर पड़ रही है, उस वक्त ये कॉन्सेप्ट आता है हमारे सामने Urban Heat Island. ये क्या होता है? खैर, शहरों के मुकाबले आप देखते हैं कि आ, मतलब गांवों के मुकाबले आप देखते हैं कि शहरों में ज़्यादा गर्मी हो रही होती है। काफ़ी सारे इसका रीज़न भी जानते हैं कि पेड़ पौधे नहीं हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ है, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है शहरों के अंदर, तो ये रीज़न होता है। एक प्रॉपर जो चीज़ें होती हैं कि कितना टेम्परेचर का डिफरेंस आ जाता है, या फिर एक प्रॉपर जो आपके सामने आंसर निकल के आएगा उसको हम देखने वाले हैं, और कैसे कम किया जाएगा इस चीज को, उसको भी हम देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी देखें कि भारत के कई हिस्से जो बहुत ज्यादा भयंकर गर्मी, भीषण गर्मी की लहरों में उनका सामना कर रहे हैं, वहां हम देखते हैं कि शहरी क्षेत्र ऐसे स्थान हैं जिनका तापमान ग्रामीण क्षेत्रों के तापमान की तुलना में काफी ज्यादा अधिक हो गया है, और इसी को कहा जाता है Urban Heat Island, यानी नगरीय ऊष्मा द्वीप। यहां पर हम बात कर रहे हैं दिल्ली की। दिल्ली में आपने काफी बार देखा होगा कि इतनी ज्यादा वहां गर्मी हो जाती है। इवन दिल्ली के अंदर भी कुछ एक ऐसी जगह है, दिल्ली, इवन दिल्ली के अंदर, कि वहां पर फॉर एग्जाम्पल ये दिल्ली है और यहाँ पर दिल्ली में ये ऐसी जगह है, यहाँ पर टेम्परेचर कम मिलेगा, बावजूद इसके कि दिल्ली में यहाँ पर जगह होगी, यहाँ पर ज्यादा टेम्परेचर मिलेगा। ये भी हमें कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। तो जो साइंटिस्ट हैं, जो एक्सपर्ट्स हैं, उनका कहना है कि ये जो आप जो टेम्परेचर की डिस्पेंसीज देख रहे हैं वो आ रहा है शहरीकरण के कारण, जो एक अर्ध शहरी क्षेत्र के तापमान में भिन्नता के साथ साथ जो आसपास के जो क्षेत्र हैं वहां पर जो खुला वातावरण है, हरे भरे जो स्थान है, उनकी उपलब्धता के कारण हो पा रहा है। अब बात करें कि what is an urban heat island. देखिए, Urban Heat Island को एक तरीके से लोकल और टेम्पररी इस रूप में हम इसको डिफाइन कर सकते हैं, जिसमें एक शहर के भीतर कुछ क्षेत्र अपने आसपास के क्षेत्र की तुलना में अधिक तापमान का अनुभव करते हैं। और Urban Heat Island का जो निर्माण है मूल रूप से जो कंक्रीट से बने जो इमारतें आप देखते हैं, जो घर आप देखते हैं, जिनके कारण क्या होता है कि उत्सर्जित ऊष्मा आसान आसानी से वायुमंडल में नहीं पहुंच पाती। अब इस कॉन्सेप्ट को आपको समझिए, यह हमारा सूरज हो गया, इससे जो है वो रेज आती हैं, ठीक है। अब ये जो धरती है इसके ऊपर जैसी गिरती हैं तो ये जो रेज को ना ऑब्जर्व कर लेती हैं, और फिर क्या होता है कि धरती जो इन रेज को वापस आसमान में भेजती भी है। तो यही होता है, गर्मी जो है वो इस कारण हो रही होती है ज्यादा कि भाई आप कभी भी देख लीजिए टेम्परेचर जो है वो मतलब कि दोपहर के दो या तीन बजे के आसपास जो है वो गर्मी काफी ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि एक तो आसमान से आ रही है किरणें, रेज आ रही हैं, ऊपर से धरती भी गर्म होकर वापस जो है वो रेज आसमान में भेज रही है। तो ये जो ये जो टाइम पीरियड होता है इस वक्त बहुत ज्यादा गर्मी हो जाती है। अब देखिए शहरों की बात करते हैं, शहरों में जितने भी आप मकान देखते हैं या सड़कें देखते हैं, अभी कुछ भी आप देख लीजिए, वहां पर आपको कच्चा रास्ता नहीं देखने को मिलेगा। अब वहां पर इस रीजन से जो रेज है सूरज की वो सीधा जब कंक्रीट पे पड़ती है तो ये बहुत ज्यादा जल्दी गर्म हो जाता है। अब जितना जल्दी गर्म होता है ऑब्वियसली गर्मी और ज्यादा बढ़ जाती है, फिर ये ऊपर करने लग ऊपर की तरफ अपनी ऊष्मा भेजने लगते हैं। लेकिन अब ऊपर वायुमंडल में जाने की बजाय इतनी बड़ी बड़ी इमारतें होती हैं कि यहीं ट्रैप होकर रह जाती हैं ये गर्मी, जिसके कारण क्या होता है यहाँ पर रहने वाले लोगों को और ज्यादा गर्मी महसूस होती है। इवन इससे तीन से पांच डिग्री सेल्सियस का फर्क पड़ जाता है, बहुत ज्यादा फर्क होता है ये। तो ये सारा रीजन आप देखेंगे। इसके अलावा भी है, आप वहां पर एयर कंडीशन की बात करते हैं, पेड़ पौधे कम हैं उसकी बात करते हैं, आप आप बड़ी बड़ी इमारतें लगी हुई हैं, या फिर जैसे कलरिंग वहां पर इमारतों को की जाती है, जो वहां पर पॉल्यूशन है, या फिर बात करें ट्रांसपोर्टेशन है, इन सब चीजों का फर्क पड़ता है शहर में। अब देखिए ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में नगरीय क्षेत्र अधिक गर्म होने के क्या रीजन है, इसकी बात करते हैं। यह देखा गया है कि अन्य क्षेत्रों की तुलना में हरे भरे क्षेत्र में कम तापमान का अनुभव होता है। ऑब्वियसली अब जहां पर एक ग्राउंड एरिया की बात करूं, वहां पर पेड़ पौधे लगे हुए हैं, अब यहां पर रेज आती हैं सूरज की तो आसानी से ये वायुमंडल में चली जाती हैं, वापस जो है वो धरती से रेज वापस आसमान में चली जाती हैं और ये वायुमंडल में मिल जाती हैं, और ये टेम्परेचर जो यहाँ पर जो टेम्परेचर का जो बैलेंस है वो बना रहता है। लेकिन नगरीय क्षेत्रों की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में हम बात करें कि ग्रामीण क्षेत्रों में वृक्षारोपण यानी पेड़ पौधे, खेत, जंगल ये ज्यादा होते हैं, हरा भरा एरिया होता है। और ये क्या होता है कि ट्रांसपिरेशन का एक बहुत बड़ा वाष्पोत्सर्जन, वाष्पोत्सर्जन यह वह प्रक्रिया है जिसमें पौधे जो है वो तापमान को नियंत्रित करते हैं। अब पौधे जो है वो इस चीज से टेम्परेचर को बैलेंस करते हैं। ये शहरों में नहीं देखने को मिलती क्योंकि शहरों में पेड़ पौधे नहीं होते, जिसके कारण क्या होता है कि शहरों में गर्मियां बढ़ जा, गर्मी जो है वो और ज्यादा बढ़ जाती है। और नगरीय क्षेत्रों में नगरीय ऊष्मा द्वीप का मूल कारण जो हम बात करें, एक तो इतनी बड़ी बड़ी इमारतें, सड़कें, पार्किंग स्टे, हम पार्किंग जो स्थल देखते हैं, फुटपाथ, सार्वजनिक परिवहन परागमन, लाइनों के बार बार निर्माण के कारण नगरीय ऊष्मा द्वीप की घटनाओं में बहुत ज्यादा इंक्रीज हमें देखने को मिलता है। ऊपर से काले और किसी गहरे रंग पदार्थ का यूज किया जाता है, पेंट पेंट किया होता है, कई कई हम बिल्डिंग्स ऐसे देखते हैं। अब देखिए नगरों में आमतौर पर कांच होगी, ईंट होगी, सीमेंट होगी, कंक्रीट, इनसे बनी हुई इमारतें होती हैं। ये सभी गहरे रंग की सामग्री होती है, जिसका कारण क्या होता है कि गहरा रंग ऐसा होता है कि हीट को ऑब्जर्व तो करता है लेकिन बहुत जल्दी ऑब्जर्व करता है और ऊपर से आकर्षित करता है और ऑब्जर्व करता है, जिससे बिल्डिंग का जो टेम्परेचर वो और ज्यादा इंक्रीज हो जाता है वहां पर। तो इससे वहां पर आप देखेंगे टेम्परेचर इंक्रीज हुआ तो और भी सारी चीजें जैसे एयर कंडीशनर, उस टेम्परेचर को कम करने के लिए वहां पर एयर कंडीशनर एयर कंडीशनिंग का यूज किया जाता है। और जैसी एयर कंडीशनिंग का यूज किया जाता है तो आप देखिए कि बिजली संयंत्रों का अधिक से अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, क्योंकि एयर कंडीशनर तो भैया एसी जो है बिजली से ही चलता है। अब उसको बनाने के लिए, बिजली बनाने के लिए और ज्यादा प्रदूषण होता है। इसके अलावा जो एयर कंडीशनर है वायु वायुमंडल की उष्मा, भैया एक चीज समझना, जो एटमोस्फेयर है उसी से तो एयर कंडीशनर हवा ले रहा है और उसी को ठंडी करके अंदर पहुंचा रहा है। बाहर क्या कर रहा है, आप कभी भी एसी के पीछे खड़े होके आपने कभी महसूस किया हो तो एकदम गर्म हवा का चपेट लगता है एसी के पीछे, लेकिन एसी के आगे तो भैया ठंडी हवा होती है। लेकिन वो गर्मी जो है वो आप देख रहे हो कि इससे और ज्यादा गर्मी बढ़ रही है। इसको कहते हैं कास्केड इफेक्ट। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कास्केड इफेक्ट कहलाता है ये, जो शहरी ऊष्मा द्वीपों के विस्तार में योगदान देते हैं। अब दूसरी बात, यहाँ पर गहरे रंग की स्थिति है। अब देख लीजिए शहरी क्षेत्रों में निर्मित जो भवन होते हैं, जो बिल्डिंग्स होती हैं, उनकी बाहरी सतह सामान्यतः काले या गहरे रंग में उनका रंग दिया जाता है, जिसके कारण एल्बेडो यानी कि पृथ्वी से जो सूर्य की ऊष्मा का परावर्तन कम हो जाता है और गर्मी का अवशोषण बढ़ जाता है। दूसरी बात, यहाँ पर कंस्ट्रक्शन जो हम देखते हैं शहरों के अंदर वो काफी ज्यादा चलती है। साधारण शहरी आवासों में जटिल बुनियादी ढांचों के निर्माण एवं विस्तार के लिए <coughs> सॉरी डामर और कंक्रीट डामर और कंक्रीट जैसी कार्बन अवशोषित सामग्री का आवश्यकता आवश्यकता होती है, जो क्या काम करता है, बड़ी मात्रा में तापमान को अवशोषित करते हैं। अतः इस कारण शहरी क्षेत्रों में सतह के औसत तापमान में वृद्धि होती है। इसके अलावा शहरी निर्माण शैली, आप देखिए ऊंची ऊंची इमारतें, संकरित सड़कें, हवा के संचालन में बाधा उत्पन्न होती है। आप एक कभी नोटिस करिए, एक एरिया खुला होगा <coughs> सॉरी, एक ग्राउंड एरिया होगा जो बिल्कुल खुला है, यहाँ पर हवा की जो स्पीड होती है वो ज्यादा होती है एज कंपेयर टू अगर आप शहरों में देखते हैं, क्योंकि वहां पर बिल्डिंग्स होती हैं।
इतनी बड़ी बिल्डिंग से होती। अब यहाँ पर बिल्डिंग होती है तो हवा संचालन इतना अच्छे से हो नहीं पाता और ये हवा जो है यहाँ से हीट जो है वो ऊपर जा नहीं पाती, यहीं पर ट्रैप होकर रह जाती है। तो यही बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो हवा की जो गति है, जो स्पीड है, वो धीमी हो जाती है, जो प्राकृतिक शीतलन प्रभाव को कम करती है और इसे अर्बन कैनियन इफेक्ट कहा जाता है। एक टर्म आपको यहाँ पे सीखने को मिल रही है, अर्बन कैनियन इफेक्ट। इससे पहले हमने कास्केड इफेक्ट सीखी थी। और बड़े पैमाने पर परिवहन प्रणाली की आवश्यकता। ऑब्वियसली आप मेट्रो सिटी की बात करते हो दिल्ली की, तो वहां पर आप अगर ट्रांसपोर्टेशन देखते हो तो लगातार वहां पर ट्रांसपोर्टेशन होती है। जो फॉसिल फ्यूल है वो बड़े स्तर पर उनका उपयोग किया जाता है, जिससे गर्मी बढ़ रही है। <coughs> आज गला बहुत ज्यादा खराब है, पिछली वीडियो के अंदर भी खराब था। अब वृक्ष और हरित क्षेत्र की कमी, ये सबसे बड़ा कारण है। पेड़ों की इतनी ज्यादा कमी है शहरों के अंदर, जिससे हम वो एक वाष्पीकरण की जो एक प्रक्रिया है, इवेपोरेशन, जिससे पेड़ पौधे आसपास के एरिया को ठंडा या अपने आसपास के टेम्परेचर को बैलेंस करने की कोशिश करते हैं, वो हो नहीं पाता शहरों में, जिससे क्या होता है कि गर्मी और ज्यादा बढ़ती है। अब बात करते हैं नगरीय ऊष्मा द्वीप के उपाय, क्या उपाय हैं कि इस गर्मी को कम किया जा सके। सबसे बड़ा रीजन तो यही बन के आता है हमारे सामने, जितने भी ये पेड़ पौधे हैं इनको बढ़ाना चाहिए, इनकी वृद्धि करनी चाहिए। ये बार बार कहा क्यों जाता है पेड़ पौधे लगाओ, पेड़ पौधे लगाओ? ये पागल थोड़ना है लोग जो कह रहे हैं। रीजन है ना, क्योंकि पेड़ पौधों से गर्मी कम होती है, ये सब चीजें हैं, इसलिए वहां पर प्राथमिकता दी जाती है। दूसरी चीज, पैसिव कूलिंग का यूज करो। पैसिव कूलिंग का यूज क्या, क्या मतलब होता है कि घर ऐसे बनाओ कि वेंटिलेशन हो पाए वहां से। कहीं आपने देखा हो कि घर पूरा बंद कर लेते हैं, एसी यहाँ पर लगा देते हैं। भैया यहाँ पर तो तुमने गलत ही काम कर दिया ना। ऐसा घर होना चाहिए कि वेंटिलेशन हो पाए, चाहे वो कमर्शियल हो चाहे वो डोमेस्टिक हो, उसे वेंटिलेशन करना होगा। आईपीसीसी की रिपोर्ट की अगर हम बात करें, प्राचीन भारतीय भवन के जो डिजाइन थे वो इस तरीके का संदर्भ देते हैं कि जिसे ग्लोबल वार्मिंग के संदर्भ में आधुनिक सुविधाओं के अनुकूल बनाए गए। यानी कि जो हमारे देश में प्राचीन टाइम में जैसी जो बिल्डिंग्स थी वो आज के टाइम में ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए सबसे बढ़िया बिल्डिंग है। और ऊष्मा शमन के अन्य तरीकों के उपयुक्त निर्माण सामग्री का उपयोग करना, मतलब कि एक अलग मेथड यूज करना, अलग मटेरियल यूज करना जो टेम्परेचर को कम कर सके। ऊष्मा को प्रतिबंधित करने वाले जो ये जो हम कलर यूज करते हैं डार्क का, इसकी बजाय व्हाइट और हल्के रंगों का यूज किया जाना। टेरेस प्लांटेशन या किचन गार्डनिंग को बढ़ावा देना यहाँ पर, ये तमाम उपाय जो हैं वो गर्मी को कम करने के लिए किए जा सकते हैं। ऑब्वियसली इससे फर्क बहुत कम पड़ेगा, लेकिन इससे कहीं ना कहीं देखिए पैसिव कूलिंग ये अगर इस ये करते हैं तो एसी की कहीं ना कहीं कमी आती है। फिर हम बात करते हैं पेड़ों का लगाना, इससे भी कहीं ना कहीं हमें लगता है कि एक गर्मी जो है वो कम हो रही है। और एक तरीका यहाँ पर भी ये होता है कि जितना हो सके हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करें एज कंपेयर टू कि हम अपना पर्सनल व्हीकल लेके जाते हैं। अगर हमें थोड़ी दूर ही जाना है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ही जाएं। अब पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाएंगे आप अपना फ्यूल भी बचाएंगे, साथ ही साथ पॉल्यूशन भी नहीं करेंगे, गर्मी भी कम होगी। तो ये सारी चीजें अगर हम ध्यान देंगे ना, देखिए थोड़ा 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 अगर हर कोई करेगा तो एक बहुत बड़ा इफेक्ट हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर वो पॉइंट लिखा नहीं है, मैं अपनी तरफ से वो ऐड कर रहा हूँ। अब भारत के नगरीय ऊष्मा द्वीप के संदर्भ में नासा का जो विश्लेषण है वो देख लीजिए। नासा के अनुसार दिल्ली शहर के भाग, भागों में जो नगरीय ऊष्मा द्वीप है बहुत ज्यादा घटनाएं देखी गई हैं। एक मैप निकाला इन्होंने, या एक नक्शा या फिर कहेंगे एक इमेज प्रस्तुत की दिल्ली की नासा के द्वारा, जिसमें इन्होंने दिखाया एक दिल्ली के आसपास के जो क्षेत्र है जहां पर कृषि क्षेत्र की तुलना में शहरी भागों का तापमान काफी अधिक हुआ है। उस इमेज में इन्होंने दिल्ली में रेड धब्बे दिखाए और आसपास के जो एरिया है वहां पर कम रेड धब्बे दिखाए, जो ये बताता है कि दिल्ली बहुत ज्यादा गर्म है। और ये इमेज जो है ये समझाने के लिए काफी है कि आसपास का जो एरिया खुला है वहां पर टेम्परेचर कैसे बैलेंस हो पा रहा है एज कंपेयर टू दिल्ली में, जहां पर इतना ज्यादा पॉल्यूशन है, ट्रांसपोर्टेशन है, जहां पर इतनी ज्यादा हलचल कंस्ट्रक्शन हमें देखने को मिल रही है। नासा के ecosystem space borne thermal radiometer experiment, इसको कहा जाता है इकोस्ट्रेस, द्वारा ली गई तस्वीरों ने दिल्ली क्षेत्र में बड़े पैमाने पर लाल धब्बे, साथ ही पड़ोसी शहर जैसे हो गए पानीपत, सोनीपत, जींद, भिवानी के आसपास छोटे लाल धब्बों का खुलासा किया। इकोस्ट्रेस क्या एक रेडियोमीटर एक युक्त उपकरण है जिसे नासा ने 2018 में अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर भेजा था। इकोस्ट्रेस क्या करता है, मुख्य रूप से पौधों के तापमान का आकलन करके साथ ही साथ उसमें जल की आवश्यकता है या नहीं है, उनके जलवायु पर जलवायु के प्रभाव जानने का काम करते हैं। इकोस्ट्रेस के आंकड़ों में यह लाल धब्बे जो Urban Heat Island के अधिक तापमान, जबकि शहरों के आसपास के जो ग्रामीण क्षेत्र हैं वहां पर कम तापमान की घटनाओं का संकेत देते हैं। तो ये जितनी भी चीजें दिखाई गई हैं उससे ये पता चलता है कि शहरों में बहुत ज्यादा गर्मी हो रही है एज कंपेयर टू अगर हम गांवों का मुकाब गांवों की अगर बात करते हैं, जो यहाँ पर सेमी अर्बन की बात भी कर लें वहां पर भी कम गर्मी होती है, जो एक मेट्रो सिटी होती है वहां पर हम देखते हैं। तो इन तमाम चीजों को हम कम कर सकते हैं पेड़ पौधे लगाकर, या फिर हम बात करें कि वहां पर वेंटिलेशन की एक डोमेस्टिक या फिर हम कॉमर्शियल बात कर ले, डोमेस्टिक मकान या बना इंडस्ट्रियल बनाकर, इंडस्ट्री ऐसी मतलब कि जो बिल्डिंग होती है कॉमर्शियल हो चाहे वो डोमेस्टिक हो, उनको हम वेंटिलेशन के अकॉर्डिंग हम बनाएं तो उससे हो गया, जिसे पैसिव कूलिंग कहते हैं। इन तमाम चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। या फिर एक किचन गार्डनिंग हो गई, या फिर कलरिंग हम जैसा यूज़ करें, या खुद का व्हीकल यूज़ ना करके पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ करें, इन तमाम चीज़ों का हमें ध्यान देना चाहिए। और आने वाले टाइम में आप देख भी रहे हो कि जैसे रिपोर्टिंग आ रही है कि गर्मी जो है वो धीरे धीरे इंक्रीज होगी। अभी हाल ही में जैसे इन्होंने 40 डिग्री तो आज की डेट में नॉर्मली चल रहा है, 40 से लेके 46 डिग्री, तो सोचिए आने वाले टाइम में और ज़्यादा कितना इंक्रीज हो जाएगा। खैर, उम्मीद करता हूँ कि ये आप लोगों को लेक्चर समझ में आ गया होगा। तो समझ में आया तो बेशक इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो की जो पीडीएफ है फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, वहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.